आखिर प्राचीन मिस्रवासी कौन सी टेकनलोजी का इस्तमाल करते थे जिसको आज भी वेग्यानिक समझने की कोशिस कर रहे हैं और क्या आपको पता है कि प्राचीन मिस्रवासी नाक के दुआरा धिमाग को निकाला करते थे वेल वो ऐसा क्यों करते थे इसको जानने के लिए आपको इस वीडियो को अंतक देखना चाहिए मानव इतियास में प्राचीन काल से लेकर आज तक कई विवे ने प्रकार की सब्वेताओं का जन्म हुआ और बहुत सी सब्वेताओं समय के साथ विलॉप्त हो गई इतियास कारों के मताबिक प्राचीन काल में कुछ सब्वेताओं ऐसी भी थी जिनकी टेक्नलोजी सामाजिक, नियायक, आर्थिक विवस्ता और रहन सहन आज के मुकाबले कहीं अधिक विक्सित था दोस्तो इस वीडियो में हम आपको प्राचीन काल की एक ऐसी सब्वेता के बारे में बताएंगे जिनकी वास्तुकला, सामाजिक विवस्ता से लेकर टेक्नलोजी भी आज के युक से कहीं आगे की थी ये सब्वेता है प्राचीन मिस्र की इंसेंट एजिप्ट की सब्वेता के बारे में इतियास कारों का मानना है कि ये सब्वेता इतियास की सब्से विक्सित सब्वेताओं में से एक थी और इस सब्वेता की टेक्नलोजी तो आज तक भी वैग्यानकों की समझ से परे है गीजा के प्रामिड और एलेक्जेनरिया की लाइब्रेरी से ये बात तो पूरी तरह सपष्ट है कि प्राचीन मिस्रवासी, शिच्चा और टेक्लोजी में कितने आगे थे जब मानवित्यास में कई सब्यताइं क्रमेक विकास की ओर बढ़ रही थी उस वक्त प्राचीन मिस्रवासी क्रसी करना सीख गए थे इसके अलावा वो व्यापार करने के लिए पानी के जाहजों का भी निर्माण करना जान गए थे प्राचीन मिस्र नील नदी के निचले हिस्से के किनारे पूरवी उतरी अफ्रिका की एक प्राचीन सब्यता थी प्राचीन मिस्र नवीन सामराज्य के दौरान अपने विकास की चोटी पर पहुंचा। प्राचीन मिस्र की आबादी का मुख्य हिस्सा किसान थे जो की अपनी भूमी के स्वामी हुआ करते थे लेकिन किसानों को स्रम कर देना पड़ता था। अपनी इस समस्या को देखते हुए उन्होंने तकनीकी विकास के तौर पर जहाज बनाने भी शुरू किये और वे इस कारे में सफल भी हुए। इसके अलावा वे प्राक्रते खने संसादनों में भी उन्नत थे। वे जानते थे कि तांबा, सीसा, सोना और कीमती पत्थरों का इस्तमाल कैसे कैसे करना है। और इनके घर मिट्टी की इटों से बने होते थे, जो गर्मी के दिनों में भी काफी ठंडे रहते थे। दूर रखने के लिए भी वे खुस्बूदार इत्र और मलम का यूज किया करते थे। आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि वहां के लोग बालों से सक्त नफरत करते थे, उनका माना था कि बाल उनकी सेहत के लिए हानिकारक होते हैं। इसलिए वहां के पुरुस्तों अपने पूरे सरीर से बाल हटवा देते थे। इसके अलावा मिस्र की सब्यता के लोग सुन्दरता को भी अधिक महतोपूर मानते थे। इसके अलावा यहां के लोग अपने दातों को विसेस रूप से साफ किया करते थे। इत्यासकारों के मुताबिक आज हम जिस टूथ पेश्ट का इस्तमाल करते हैं वो भी प्राचीन मिस्रवासियों की खोज का ही एक हिस्सा है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि आज आप जिस बीयर को जानते हैं उस बीयर की खोज भी प्राचीन मिस्रवासियों ने ही की थी यहां तक कि प्राचीन मिस्रवासियों का मुख्य आहार रोटी और बीयरी था लेकिन उस बीर में एलकॉल की मातरा बहुत कम हुआ करती थी इसलिए वहां लोग बीर को सौफ्ट ड्रिंक के तौर पर उपयोग करती थे प्राचीन मिस्र वास्यों ने कांट से बने सामानों और बरतनों का इस्तमाल करना शुरू कर दिया था दोस्तों अगर बात करें प्राचीन मिस्र की वास्तूकला की तो दुनिया भर में सबसे प्रसिद्र सनरचनाएं इसी सब्था की मानी जाती हैं और इसका सबसे बड़ा उधारड गीजा के महान प्रामेड और थेपस के मंदिर हैं जिनकी वास्तुकला को समझना आज के वैग्यानकों के लिए भी टेडी खीर बनी हुई है इनकी बिल्डिंग बनाने की स्किल्स इतने विक्सित थी कि ये नॉर्मल इंस्ट्रूमेंट की साहिता से भी किसी भी विशाल पत्तर से बड़ी सटीक और परिशोद कोई भी सनरचना बनाने में सक्षम थे जिसके उधारण आज भी हमें खुदाई के दौरान मिलते रहते हैं इनकी टेक्नलोजी भी काफी विक्सित होती थी और इस टेक्नलोजी को आज हम मिस्र के प्रामिट्स में देख सकते हैं जो आज किसी से भी छुपे नहीं हैं मिस्र के प्रामिट जिनके चारों कोने इस प्रकार से बनाए गए हैं कि वो प्रित्वी के भूगोल की चार दिसाओं की बिल्कुल सीध में हैं इससे ये पता चलता है कि प्रामिट चार दिसाओं को इंडिकेट करने के लिए बनाए गए होंगे और इसके अलावा ये प्रामिट तीन विशे स्तारों की सीध में बनाय गए हैं हो सकता है शायद ये प्राचिन मिस्रवासियों को समय का ग्यान कराते होंगे क्योंकि 21 जून के दिन तो प्रामिट्स के मद्य से सूरयास्थ होता है इस बात से समझा जा सकता है कि प्राचीन मिस्रवासियों को गड़ित और ज्यामती में महारत आसिल थी और आज हम इस बात पर गुरूर करते हैं कि आज हम कितने आदुनिक हो गए हैं बल्कि अगर उस दौर की सब्वेता से आज हम अपनी तुलना करें तो शायद आज हम इतने विक्सित नहीं हैं जितने की प्राचीन मिस्रव के लोग हुआ करते थे क्योंकि वो लोग प्रकृति के समी प्रहकरी विकास की ओर बढ़े लेकिन हम आज प्रकृति से दूर जाकर विकास की ओर बढ़ रहे हैं प्राचीन मिस्र के लोग तकनीकी के साथ साथ धार्मिक रूप में भी परिपक्व थे वे लोग परमात्मा और पुनर जन्म में काफी विश्वास रखते थे उनके पुनर जन्म में विश्वास करने के सबूत आज भी हमें मिलते हैं और ये सबूत हैं शवाओं की ममी बनाकर उन्हें दफनाना दरसल प्राचीन मिस्र के लोग मरे हुए लोगों के शवाओं को ममी बनाकर दफनाय करते थे क्योंकि वे लोग ऐसा मानते थे कि मनुस्य की आत्मा एक सरीर छूटने के बाद दूसरा सरीर धारड करती है और उस व्यक्ती का पुनरजन्म होता है इसलिए वे मरे हुए व्यक्ती को ममी बनाकर एक तखते में बंद करके दफनाय करते थे वे लोग पुनरजन्म को इतना मानते थे कि उस मरे हुए व्यक्ती के साथ उसकी पसंद की हर चीज रखी जाती थी यहां तक कि वे लोग काफी खाना पीना भी उसके साथ रखते थे इसके अलावा वे दांत साफ करने के लिए टूथ पेस्ट और आखों में लगाने के लिए सुर्मा भी उस व्यक्ति के साथ ही दफनाय करते थे आपको बता दें कि वे मरे हुए व्यक्ति को पूरी तरह से नहीं दफनाय करते थे बलकि उसके प्रते एक अंग को निकाल लिया करते थे जैसे कि किड्नी इत्यादी यहां तक कि उस व्यक्ति के दिमाग को भी नाक के दवारा निकाल लिया जाता था और बस उसे दिल के साथ ही दफनाय जाता था कुछ लोगों का मानना था कि मनुस्य सुख दुख की सभी प्रक्रिया अनभव करता है और वो ये अनभव दिल से करता है इसलिए दिल के साथ ही व्यक्ति को दफनाने की प्रथा थी क्योंकि प्राचीन मिस्र वासियों को दिमाग की ज़्यादा समझ नहीं थी इसलिए उन्होंने दिमाग के बारे में जानने के लिए ज़्यादा प्रयास नहीं किये केवल उन्होंने अपने आपको दिल तकी सीमित रखा यदि प्राचीन मिस्र के किसी राजा की मृत्यू हुआ करती थी तो वो लोग उस राजा की मम्मी के साथ उनके नौकरों को भी जिन्दा दफना दिया करते थे उनका ऐसा मानना था कि जब राजा का पुनर जन्म होगा तो ये नौकर उनकी सुरच्चा के लिए उनके साथ रहेंगे इसके अलावा प्राचीन मिस्र के लोग मेडिकल के छेतर में भी काफी उन्नत थे वे लोग और्टोनॉमी के अलावा शरीर से जुड़ी हर बीमारियों का इलाज कर पाने में सक्चम थे वे लोग जखमों को पट्टी बांध कर उपचार किया करते थे इसके अलावा आजम दर्द को कम करने के लिए पेन किलर का उप्योग करते हैं ठीक उसी प्रकार वहां के लोग भी दर्द को कम करने के लिए एक विशेज प्रकार की दवा का उप्योग करते थे प्राचीन मिस्र के लोगों की मेडिकल वव्यवस्ता इतनी विक्सित थी कि वहां हर रोग का एक अलग स्पेसलिस्ट हुआ करता था जैसे दातों के रोगों का अलग आँख के रोग का अलग और वहां के लोग भी केवल ऐसे ही लोगों से इलाज कराते थे जो उस रोग का स्पेशलिस्ट हो इसके अलावा वे किसी भी तूटी हुई हड़ी को सही से जोडने में भी सक्चम थे हालांकि मेडिकल के छेतर में इतनी समझ होते हुए भी प्राचिन मिस्र वासी ज्यादा दिनों तक नहीं जी पाते थे पुर्सों की ओसत आयू करीब 35 साल तथा महिलाओं की ओसत आयू करीब 30 साल ही हुआ करती थी हालांकि वहां के लोग खाने में मीठा खाना अधिक पसंद करते थे और इस वज़े से प्राचिन मिस्र की आधी से ज़्यादा आबादी डाइबिटीज की सिकार थी और इस बात का पता खुदाई के दौरान मिली ममी से लगाया गया है प्राचिन मिस्र के लोगों को आज भी कई उपलब्दियों के लिए जाना जाता है जैसे कि उनका कंस्ट्रक्शन और टेक्नलोजी जिसकी सहायता से उन्होंने विशालकाई प्रामिट, मंदिर और अबलेक्स के निर्माड किये उन्हें गड़ित की भी अच्छी समझ थी एक व्यवारिक और कारगर मेडिकल टेक्नलोजी, सिचाई विवस्था और एग्रिकल्चर के दोरान उपयोग होने वाली टेक्निक, मिट्टी के भरतन और कांच प्रोधियोगी की और साहित तिकला में सबसे 19 सब्वेता के रूप अभी बाकी है, दुनिया के लिए मिस्र की सब्वेता आज भी खोजबीन और गहन अध्यन का विसाय बनी हुई है, दोस्तो आज भले ही हम इतने विक्सित हो गए हैं, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हमसे भी पहले इस धर्ती पर विक्सित सब्वेता राज कर जिनकी टेक्नलोजी को समझने की कोशिस हम आज भी कर रहे हैं